नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एजूकेशन फॉर इंडिया में आज हम आप लोगों को हिंदी के बहुती सू प्रसिद्ध लेख़ जिनका नाम है अग्यें उनके जिवनी के बारे में बताने जा रहे हैं सबसे पहले हम आपको बता दे करते हैं कि अग्येंजी का पूरा नम क्या है सचिदानन हीरानन वास्यायन तो चले शुरू करते हैं अग्येंजी की जिवनी सबसे पहले हम आप लोगों को बताएंगे कि अग्येंजी का जन्म कब हुआ मित्यू कब हुआ और कहां हुआ तो अग्येंजी का जो जन्म है वो साथ मार्च 1911 में उत्तर प्रदेश के देवर्या जिला के कुसी नमगर नामग गाम में हुआ है और उनकी मित्यू चार अप्रेल 1987 में नई दिल्ली में हुई है यह हिंदी के बहुती सुप्रसिद साहितकार थें अग्येंजी बहुती प्रतिभा संपन्न कवी थें सैलिकार भी थें और कथा साहित को एक महतपुर मोड देने वाले कथाकार ललित निबंदकार संपादक औ और बहुती सफल अध्यापक के रूप में भी जाने जाते थें चलिए अब जानते हैं इंके वैक्तिकर जीवन के बारे में इंका वैक्तिकर जीवन कैसा था अग्येंजी के पिता जिनका नाम था पंडित हीरानन सास्त्री वे प्राचीन लिपियों के बहुती बड़े अग्येंजी के साथ कई स्थानों की परिक्रिमा करते हुए बीता है कुसी नगर में अग्येंजी का जन्म साथ मार्च 1911 में हुआ था उसके बाद उन्होंने लखनवू स्री नगर और जम्मू इन सभी जंगा घूमते हुए इंका परिवार 1919 में नालंदा पहुचा वजब अग्येंजी का परिवार और उटी में अग्येंजी की सिछा के बारे में अग्येंजीने अपनी सिछा कैसे की अग्येजी ने घर परी भाषा, शाहित्य, इतिहास और विज्ञान इन सब के सिछा आरम की और 1925 में अग्येजी ने मैट्री की प्राइवेट परिच्छा पंजाब से उत्रिन की और इसके बाद दो वर्स मद्रास के क्रिश्चन कॉलेज में एवन तीन वर्स फॉर्मन कॉलेज लाहोर में संस्थाबग सिछा पाई वहीं बीएस्सी और अंग्रेजी में एमें पुर्वाद पुरा किया और इसी बीच भगत सिंग के साथी बने और 1936 में गिरफतार भी हो गया अब जानते हैं अग्येजी का कारेकाल क्योंकर कारेकाल में उन्होंने क्या क्या किया अग्येजी ने छवर्ष जेल और नजरबंदी भोकने के बाद 1936 में कुछ दिनों तक आग्रा के समचार पत्र स्यानिक के संपादक मंदल में रहें और बाद में 1937 से 49 में विशाल भारत के संपादकी विभाग में रहें अग कुछ दिन औल इंडिया रेडियो में रहने के बाद अग्येजी ने 1943 में शेन शेवा में प्रविश्ट हो गया और 1946 में सेन शेवा से भी मुक्त होकर वसुद्ध रूप से साहित में लग गया मतम मेरट और उसके बाद इलहाबाद और अंत में दिल्ली को उन्होंने अपना किंद्र बना लिया चले अब सब्तक सब्तक क्या है अग्येजी की इसके बारे में जानते हैं अग्येजी ने 1943 में साथ कवियों के बक्तव्य और कविताओं को लेकर एक लंबी भूमिका के साथ तार सब्तक का संपादन किया था अग्येजी ने आधुनिक हिंदी कविता को एक नया मोड दिया जिसे प्रयोक्सिल कविता की संग्या दे गई और इसके बाद समय समय पर उन्होंने दूसरा सब्तक, तीसरा सब्तक, चौथा सब्तक का भी संपादन किया अब क्रितियां जानते हैं क्योंकि क्रितित्व कैसे थी अग्येजी की अग्येजी का जो क्रितित्व था वो बहुती बहुमुखी था और वहां उनके समरिध अनभो की सहज परड़ी निती देती है अग्ये जी की जो प्रारम की रचनाई थी उसके अध्यन की गहरी छाप अंकित करती है और यह प्रेरक वेक्तियों से दिछा की गर्माई का इसपर्स देती है और बात की रचनाय नीजी अनुब की परिपक्कता की खनक देती है अग्ये ने अपनी अभिवेक्ती के लिए कई विधाओं, कई कलाओं और भासाओं का प्रयोग किया जैसे कविता, कहानी, उपन्यास, नाटक, यात्रावितांत, निबंद, आदे उपन्यास की छेत्र में सेखर एक जीवनी सिंदी उपन्यास का एक किर्टी स्थम्ब बना इनकी जो प्रमुक किरितियां हैं जैसे कविता भगन दूद, चिन्ता, इतलमे, हरी घास पर छड़वर, बावरा अहेरी, आंगन के पारद्वार, पुर्वा, आदी इनकी प्रमुक उपन्यास भी जैसे सेखर एक जीवनी, नदी के द्वीप और अपने अजिनवी अब आएए पुरसकार के बारे में जाते हैं कि अग्यें जी को कब और किसके लिए पुरसकार मिला अग्यें को भारत में भारतिय पुरसकार, अंतराष्टिय गोल्डेन रीथ पुरसकार, अतिरिक्त, साहित अकाजमी पुरसकार जो 1964 में और ग्यान पिट पुरसकार, उननी सो एक ठत्तर में समानित किया गया था तो यह थी अग्यें जी की जीनी, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे और लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बल आइकम पर क्लिक करें ताकि आपको हमारा जो भी वीडियोयर, नयए वीडियो हो डिस अग्यो सभ नोटिफिकेशन के माद झाल, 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 झाल